नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस YouTube channel Shravan GS classes में। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और इस ठंड का आनंद ले रहे होंगे, ठीक है। और हालांकि ठंड बढ़ गई है, ठीक है। चलिए, तो हम लोग पिछले क्लास में चर्चा किए थे भारत की भूगर्भिक संरचना और उसके महत्व। आज हम लोग चर्चा करेंगे भारत का भौतिक विभाजन, ठीक है। भारत का भौतिक विभाजन। देखिए, बीच में हम मतलब दो तीन दिन क्लास नहीं ले पा रहे थे क्योंकि यहाँ पे ठंड बहुत, दिल्ली में बहुत ज़्यादा ठंड हो गई है। आपको पता है कि यहाँ पे जम्मू कश्मीर का सीधा प्रभाव पड़ता है, तो ठंड बहुत ज़्यादा हो गई है। और जनवरी भर पंद्रह फरवरी तक लगभग ऐसा रहेगा, जनवरी भर मुख्य रूप से ऐसा रहेगा। तो हो सकता है जनवरी भर बीच बीच में आपका क्लास एक दो दिन एक दो दिन में हो, लेकिन आपका Indian geography चलता रहेगा। बस ठंड के कारण से परेशानी हो जाती है, तबीयत ख़राब हो जाता है और फिर हमको भी दिन भर लगे हुए रहना पड़ता है। आपको पता ही है कि हम भी यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, मेरा दिन दिन भर क्लास होता है, फिर आप लोगों को भी पढ़ाते हैं। लेकिन गर्मी रहता है तो कोई बात नहीं है, लेकिन ठंड के दिन में आपको पता है कि परेशान हो जाता है और लगता है कि मतलब आराम से आराम करें और पढ़ें, इसीलिए ठीक है। तो आप लोग ज़्यादा टेंशन नहीं लीजिएगा, ठंड है इसीलिए। और आप लोग भी आराम से रूम में बैठ के पढ़ाई कीजिए और ईमानदारी पूर्वक पढ़ाई कीजिए। सबसे बड़ा चीज़ है कि आप जिस चीज़ के प्रति आपका जो लक्ष्य है, उस लक्ष्य के प्रति अगर आप ईमानदार हो जाएंगे, अपने कर्तव्य का पालन ठीक से करने लगेंगे, तो आपको कोई हरा नहीं सकता है। और आप लोग ये वर्तमान में फिल्म आया था ना ट्वेल्थ फेल, आप लोग नहीं देखे होंगे तो ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है। उसमें किस प्रकार से मनोज कुमार, रियल ज़िंदगी की कहानी, कोई कहानी नहीं है, रियल घटना है, उनकी कहानी को दिखाया गया है किस प्रकार से वो घर से निकलता है, उनकी दादी जो है कि पूरी ज़िंदगी की कमाई उनको दे देता है, मतलब दे देती है, और वो जब निकलता है तो उनका पैसा चोरी हो जाता है। फिर भी वो हार नहीं मानता है। उनको पता है, उनको क्योंकि पता था कि हम घर वापस जा नहीं सकते हैं, घर जाके मिलेगा भी क्या मिलेगा, इसीलिए उनके अंदर एक कॉन्फिडेंस था। उस फिल्म में देखिएगा एक इतना कॉन्फिडेंस नज़र आएगा आपको, लगेगा कि सामने कुछ भी नहीं है, खोने के लिए कुछ है ही नहीं, तो पाने के लिए है ना, तो ज़िंदगी उसने लगा दिया। उन सबसे पहले वो लाइब्रेरी में काम किए, लाइब्रेरी में उन पे आरोप लगाया कि मतलब पैसा का गबन का, लेकिन वो ईमानदार थे, तो अपने स्वाभिमान के प्रति और अपने ईमानदारी से कभी वो समझौता नहीं किए। उनके पास एकमात्र माध्यम था उस लाइब्रेरी में पढ़ के और वहाँ से पैसा का खर्चा चलाते थे, लेकिन वहाँ उस पर आरोप लगाया तो वो अपनी ईमानदारी से कभी समझौता नहीं किए।
बेहतर तरीके से दिखाया गया है उसमें। उसके बाद वो आटा चक्की में काम किए और आटा चक्की में पंद्रह पंद्रह घंटे काम करके भी पढ़ाई करते थे। तो जिनके ऊपर ये भूत सवार हो जाता है ना कि ज़िंदगी में कुछ करना है, अपने लक्ष्य के प्रति ईमानदार हो जाता है ना, बाकी उसको दुनिया में और कुछ नज़र नहीं आता है, सारा चीज़ें त्याग दिया जाता है और सिर्फ और सिर्फ अपना लक्ष्य नज़र आता है। ठीक है, और हमको पता है कि आप लोग भी हैं, कई सारे लोग हैं, और हम लोग कोई बाहरी दुनिया से नहीं है, हम लोग भी उसी ज़िंदगी को जी करके निकल रहे हैं। ठीक है, और आज भी हम लोग दिल्ली में रहते हैं तो कई सारे मनोज कुमार हैं उस प्रकार से। मनोज कुमार, उन्होंने कहा भी है कि मनोज कुमार तो एक माध्यम है, ऐसे लाखों मनोज कुमार हैं जो अपने देश में उसी प्रकार से संघर्ष कर रहे हैं। तो आप लोग उस मूवी को ज़रूर देखिएगा, बहुत मोटिवेशन मिलेगा। आप लोग हार जाते हैं ना, बीच बीच में थक जाते हैं ना, तो उस फिल्म से सीखिएगा आप लोग किस प्रकार से कहते हैं ना कि घर से पैसा नहीं आ रहा है, परिस्थिति ठीक नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, तो उस फिल्म को ज़रूर देखिएगा। आपको लग जाएगा कि पैसा मायने नहीं रखता है, परिस्थिति मायने नहीं रखता है, मायने रखता है कि आप अपने लक्ष्य के प्रति कितना ईमानदार हैं, कितना कर्तव्यनिष्ठ हैं। आपको दुनिया में और कुछ नज़र नहीं आता है। वो पंद्रह पंद्रह घंटे काम करते थे, उसको उससे कोई मतलब नहीं था, मतलब था कि हम अपनी तैयारी ठीक से कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। बस आप लोग भी इन चीज़ों का ध्यान रखिए, ठीक है। बस और कुछ नहीं, हमारे पास खोने के लिए कुछ नहीं है, पाने के लिए बहुत चीज़ें हैं, और पता है कि घर वापस जाके कुछ मिलेगा नहीं, इसीलिए ज़िंदगी लगा देनी है, चाहे परिस्थितियाँ जो भी हो, ठीक है। पता है कि हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं है, और अगर अपने कर्तव्य के प्रति आप ईमानदार हो जाएंगे ना, तो आपका सफलता निश्चित है, उसी राह पे मिलेगा, चाहे जो भी हो। ऐसा निश्चित नहीं है कि आप IAS की तैयारी कर रहे हैं तो IAS ही बनेंगे, लेकिन नहीं, आप तैयारी कर रहे हैं ना उस रास्ते पे, तो उस रास्ते पे सफलता जरूर मिलेगी बेहतरीन तरीके से। बहुत चीज़ें ज़िंदगी में सीख लेंगे। चलिए, हालांकि आप लोग कितना अपने जीवन में इसको उतारते हैं वो आपके प्रति है। तो हम लोग पढ़ रहे थे भारत का भौतिक विभाजन। देखिए, पिछले क्लास में हम लोग समाप्त कर लिए थे भारत की भूगर्भिक संरचना और उसके महत्व। तो उससे संबंधित कुछ क्वेश्चन लिखिए। और एक बात आप लोग याद रखिएगा, मैं अभी भी बोला आप लोगों को, ईमानदार होना है और ईमानदारी से क्वेश्चन लिखिएगा और आप लोग मेरा टेलीग्राम में शेयर कीजिएगा, ठीक है। बाकी देखिए, हम कितना भी पढ़ा दें, दुनिया में कोई भी टीचर कितना भी पढ़ा दे, उससे कोई मायने नहीं रखता जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे। हम तो मेहनत करके अच्छे से आपको एक स्थान पे शेड्यूल से उतार देते हैं, अब आप उसको अच्छे से कितना ले पाते हैं वो आपके अंदर मतलब काम करता है कि आप कितना उसके प्रति मेहनत और ईमानदारी से काम करते हैं। तो हम जो क्वेश्चन देंगे, देखिए, क्योंकि आपको पता है कि एग्जाम में सेलेक्ट आप तभी होंगे जब बेहतर लिखेंगे, तो हम अब आपको हर टॉपिक्स में क्वेश्चन देंगे और लिखाएंगे और आप लोग उसको लिख लिख के सबमिट कीजिएगा टेलीग्राम में मेरा, ठीक है। और जितना लिखेंगे उतना बेहतर होगा। क्वेश्चन आपको यूपीएससी लेवल तक में भी सब क्वेश्चन बनेगा आपको, ठीक है। बस आप लोग ईमानदारी से लिखिएगा सिर्फ, और हम अभी सारा बताएंगे कैसे लिखना है, क्या करना है। चलिए सबसे पहले कुछ क्वेश्चन लिखिए आप लोग जो भूगर्भिक संरचना खत्म हुआ। भारत की भूगर्भिक संरचना का लिखिए, भारत की भूगर्भिक संरचना का भारत के लिए आर्थिक महत्व पर प्रकाश डालें। भारत के लिए आर्थिक महत्व पर प्रकाश डालें। अब इसको संक्षिप्त में लिखना है, मतलब कि 200 से 250 वर्ड में आपको लिखना है, 200 से 250 वर्ड में। एक क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन लिखिए, भारत की भूगर्भिक संरचना और खनिजों में अंतर संबंध को बताएं। भारत की भूगर्भिक संरचना और खनिजों में अंतर संबंध को बताएं। तीसरा क्वेश्चन लिखिए, प्रायद्वीप भारत की भूगर्भिक संरचना, प्रायद्वीपीय भारत की भूगर्भिक संरचना की मुख्य विशेषताओं को बताते हुए, के मुख्य विशेषताओं को बताते हुए इसके खनिज संसाधन में, इसके खनिज संसाधन में संपन्न होने के कारण को समझाएं। संपन्न होने के कारण को समझाएं। एक क्वेश्चन और लिखिए, भारत के लिए आर्कियन एवं धारवाड़ संरचना की, भारत के लिए आर्कियन एवं धारवाड़ संरचना की आर्थिक महत्व एवं संभावनाओं पर विचार करें। आर्थिक महत्व एवं संभावनाओं पर विचार करें। देखिए सारे के सारे क्वेश्चन आप लोगों को एक दिन में दो क्वेश्चन लिखना है, ठीक है। क्वेश्चन आप तब लिख पाइएगा जितना भी हम संरचना पढ़ाए हैं, ठीक है, उस पूरा दिमाग में उतार लीजिएगा। आर्कियन संरचना में कौन सा धातु पाया जाता है, आपको बताए थे कि आर्कियन जो है परमाणु ऊर्जा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो उसी प्रकार से जैसे जैसे आप अपने दिमाग में कलेक्ट करके रखेंगे उसी प्रकार आप लिखेंगे। अब लिखना कैसे है तो थोड़ा सा हम बता देते हैं। देखिए 200 से 250 वर्ड में लिखना है आपको, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब लिखना कैसे है तो जो आपका कॉपी है, ठीक है, जैसे हम लोग जो राइटिंग करते हैं तो उसको हम आपको दिखाते हैं, उसी आधार पे आप लोग लिखिएगा।
देखिए ये मान लीजिए यूपीएससी का पेज है मेरा, है ना, ये यूपीएससी का पेज है, ये देखिए। तो आपको अपना कॉपी में भी इसी प्रकार, आपके पास तो ये होगा नहीं, अगर होगा तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप लोग भी कॉपी में क्या कीजिएगा, ये आपका कॉपी है ना, मान लीजिए ये कॉपी का पेज है, तो इसमें आप लोग दोनों साइड हाशिया खींच लीजिए, स्केल कर लीजिएगा, ठीक है, और ऊपर में भी कर लीजिएगा इस प्रकार से, ठीक। अब आप लोग मान लीजिए हम पहला क्वेश्चन दिए तो क्वेश्चन नंबर एक यहाँ लिखिएगा आप लोग। हम आपको पहला क्वेश्चन क्या बोले कि भारत की भूगर्भिक संरचना भारत के लिए आर्थिक महत्व पर प्रकाश डालें न, यानी कि भूगर्भिक संरचना भारत के आर्थिक महत्व पर किस प्रकार योगदान देती है उसको समझाना है, ठीक है। तो आप लोग पहले यहाँ क्वेश्चन लिखेंगे पूरा, उसके बाद सबसे पहले इसका इंट्रोडक्शन लिखिएगा आप लोग। आप लोग लिखते चलेगा, समझ में आ जाएगा। देखिए इस प्रकार से पेज है, तो आपके पास कॉपी जरूर होगा, नहीं तो वाइट पेज होगा, या कॉपी एक बना लीजिए, उसमें आपके पास ये नहीं है तो आपको हाशिया खींच लेना है दोनों साइड में, ठीक है। जैसे ढाई सौ वर्ड बोलेंगे ना तो ये पूरा पेज आ जाएगा, पूरा इधर ये पूरा, उसके बाद एक और पेज में आप आधा दूर तक लेके जाना, इसी में आपको सारा ख़त्म भी करना है, ठीक है। बहुत बड़ा भी नहीं होना चाहिए, एकदम सीमित में लिखना है। धीरे धीरे आप सारा सीख जाएंगे लिखने के लिए, ठीक है। और यूपीएससी बीपीएससी का ये पैटर्न है, हम आपको बोले थे हम इतना पढ़ाएंगे कि आपको यूपीएससी में या कोई भी पीसीएस एग्जाम में इंटरव्यू तक काम में आएगा, ठीक है। इसीलिए हम उस दृष्टि से पढ़ा रहे हैं। तो ध्यान रखिएगा, आपको अब लिखना कहाँ से प्रारंभ करना है, यहाँ से। पहले इंट्रोडक्शन लिखेंगे आप, यहाँ से स्टार्ट कीजिएगा लिखना। पहले इंट्रोडक्शन लिखिएगा लगभग तीन लाइन, तीन साढ़े तीन लाइन, उससे ज़्यादा इंट्रोडक्शन आप नहीं दीजिएगा। जैसे हम बोले कि भारत की भूगर्भिक संरचना का भारत के लिए आर्थिक महत्व पर प्रकाश डालें, तब आप इंट्रोडक्शन क्या लिखेंगे, भारत में भारत में प्राचीनतम आर्कियन संरचना से लेकर नवीनतम क्वार्टनरी संरचना पाई जाती है, जिसमें जिसमें विभिन्न प्रकार के खनिज, धात्विक, अधात्विक, परमाणु ऊर्जा आदि का भंडार का भंडार आदि का भंडार पाया जाता है। बस इंट्रोडक्शन इतना ही। आप इसको जिस अपने अनुसार जिस प्रकार बेहतर से बेहतर लिख पाएँ, हो गया। उसके बाद आप लोग क्या लिखेंगे, अब सबको डील करना है, आर्कियन संरचना है तो आर्कियन संरचना का सबको डील करना है, ठीक है। तो आप एक एक करके फिर इंट्रोडक्शन लिख दीजिएगा, फिर आप लोग पैराग्राफ चेंज कीजिएगा, उसके बाद लिखेगा आर्कियन संरचना। अब आपको आठों लिखना है। अब आर्कियन संरचना का महत्व क्या है, बस आर्कियन संरचना लिखिएगा। आर्कियन संरचना के बारे में दो लाइन लिख दीजिएगा कि आर्कियन संरचना, आर्कियन संरचना परमाणु ऊर्जा खनिज की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इसमें यूरेनियम और थोरियम पाए जाते हैं, जो जो परमाणु परीक्षण के लिए महत्वपूर्ण है या परमाणु से संबंधित उद्योग लगाए जाते हैं। महत्व हो गया इसका क्लियर। उसके बाद फिगर बना दीजिएगा छोटा सा, ठीक है। ऐसे करके आप जहाँ जैसे हम परमाणु ऐसे करके आर्कियन संरचना बताए थे ना, बना दीजिएगा, ठीक। फिर आर्कियन के बाद धारवाड़ संरचना में जाइएगा। धारवाड़ संरचना हम आपको बोले थे कि धात्विक खनिज बताए थे ना। उसके बाद आप लोग लिखिएगा आर्कियन के बाद उसके आठों को लिखिएगा। आप कोशिश कीजिएगा कि सीमित में लिखना है, ज़्यादा पेज यूज नहीं करना है। हो सकता है जैसे तीन पेज अगर ले लीजिए, मान लीजिए कि ये पूरा आ जाएगा, ये भी आ जाएगा, फिर तीसरा भी आ जाएगा, और ये तीन मतलब एक दो पेज का इस्तेमाल कर सकते हैं आप, ठीक है। एक पेज ये और एक पेज और लेके दो पेज में पूरा भर दीजिएगा और अपने से लिखिएगा, याद कर करके। पहले पूरा याद करना है फिर उसको लिखना है। आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, हम दावा करते हैं प्रैक्टिस करते करते इतना बेहतर हो जाएगा आपका तैयारी कि आपको फिर कहीं इंडियन जो जो भी टॉपिक्स हम पढ़ाएंगे उसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। बस आप ईमानदारी से लिखते चलिएगा जैसे हम बता रहे हैं, ठीक। तो ये आपको करना है, हम पूरा आपको पढ़ा दिए हैं, लिखा दिए हैं, उसी से आपको अपने से भाषा में उतार देना है, ठीक। चलिए, और हर अब जैसे चार क्वेश्चन दिए, फिर दो क्वेश्चन अगले क्लास में। अब हर क्लास में आपको पहले दो क्वेश्चन लिखाएंगे और आपको हमेशा अपने ईमानदारी से मेहनत करना है। लिखने से क्या हो, जैसे आप लिखने बैठने बैठेंगे ना तो आपको बहुत समस्या होगा, लगेगा क्या लिखे नहीं लिखे, ठीक है, ये लगेगा। आप लोग कमेंट करके बताइएगा अगर नहीं होगा तो फिर हम तो आपको समझाएंगे ही, ठीक है, एक एक करके। पूरा क्वेश्चन तो हम नहीं लिखा सकते हैं ना, जैसे किसी क्लास में हम स्पेशल क्वेश्चन का क्लास दे देंगे, उसमें हम पूरा क्वेश्चन समझाएंगे पहले, ठीक है। तो इस प्रकार से हम करेंगे, तो आप लोग इसका चिंता नहीं कीजिएगा। चलिए पहले आप लोग अपना प्रैक्टिस करके हमको दिखाइए, हम जैसे बताए, ठीक है। उसके बाद हम फिर हैं और लास्ट में दे दीजिएगा आप लोग निष्कर्ष, पहले तीन लाइन इंट्रोडक्शन, उसके बाद सारा संरचना, लास्ट में निष्कर्ष। लिखना नहीं है निष्कर्ष, बस निष्कर्ष भी कितना होना चाहिए, दो से तीन लाइन लास्ट में दीजिएगा। उपर्युक्त उपर्युक्त तथ्यों से या परीक्षणों से स्पष्ट होता है कि भारत कि भारत में प्राचीनतम आर्कियन संरचना से लेकर नवीनतम क्वाटनरी संरचना पाई जाती है, जिसमें खनिज तत्वों का अपार भंडार है, जो जो भारत को आत्मनिर्भर बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकती है। अपने से हो गया कंक्लूजन, ठीक है। ऐसे करके आप लोग लिखेगा, जितना बेहतर आप लिख सकते हैं उतना बेहतर मार्क्स आएगा इसमें, ठीक है। बस और टाइम भी धीरे धीरे आपको टाइम भी शुरू शुरू में आपको घंटों लग जाएंगे, दो दो घंटा लग जाएंगे, धीरे धीरे लिखते लिखते आप इतना बेहतर हो जाएंगे, आप फिर दस मिनट में लिखने लगेंगे, ठीक है। लेकिन अभी आपको डरना नहीं है, बस प्रैक्टिस करना है। चलिए अब हम बात करते हैं भारत का भौतिक विभाजन। एक सेकेंड, भारत का भौतिक विभाजन। चलिए भारत का भौतिक विभाजन में हम लोग चर्चा करते हैं। हाँ, क्वेश्चन आप लोगों को दिक्कत होगा लिखने में तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, ठीक है। फिर अगले क्लास में हम क्वेश्चन लिखाएंगे, तब तब आपको सारा समझ में आएगा कि क्या करना है। ये नहीं कि मेरे पे निर्भर हो जाना है, हम आपको बार बार करें, हम के हम लिखा देंगे तो आपका एग्जाम में हम जाके नहीं बैठेंगे, आपको लिखना है, इसीलिए आपको करना है और लिखने का प्रैक्टिस निरंतर जारी रखना है, क्योंकि बीपीएससी का पैटर्न आप लोग देख रहे हैं ना, अब छोटा छोटा क्वेश्चन देता है, आठ आठ नंबर का क्वेश्चन कर दिया है, सात क्वेश्चन आठ क्वेश्चन, और उसको यानी कि बीस क्वेश्चन उन्नीस क्वेश्चन लिखना होता है आपको। आपको बताए हैं सिलेबस में सारा चीज़ें, ठीक है। इसीलिए हम आपको प्रैक्टिस करवाना स्टार्ट कर रहे हैं। और पीटी का क्वेश्चन आपका इसी से निकल जाएगा, आपको याद भी नहीं करना पड़ेगा, मेंस भी हो जाएगा, पीटी भी। और इंटरव्यू में अगर पूछा जाएगा भारत के बारे में, महत्व के बारे में, आप आराम से बोल सकते हैं। लिखने से आपको ये सब चीज़ें बेहतर हो जाएगा। चलिए अब भारत का भौतिक विभाजन देखिए, भौतिक विभाजन के आधार पर जो है भारत को पांच भागों में बांटा गया है, ठीक है। भौतिक विभाजन के आधार पर भारत को कितने भागों में बांटा गया है? तो भौतिक विभाजन के आधार पर भारत को पांच भागों में बांटा गया है। भौतिक विभाजन के आधार पर, भौतिक विभाजन के आधार पर भारत को पांच भागों में बांटा गया है। कौन कौन सा है पांच भाग, कौन कौन सा है? देखिए सबसे पहले आप लोग लिखिएगा उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, पांच भाग में है उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश। दूसरा में लिखिएगा उत्तर का मध्यवर्ती मैदान, मध्यवर्ती मैदान, उत्तर का मध्यवर्ती मैदान, मध्यवर्ती मैदान। तीसरा में लिखिएगा प्रायद्वीपीय पठार या दक्षिण का प्रायद्वीपीय पठार या प्रायद्वीपीय पठार, प्रायद्वीपीय पठार। चौथा में लिखिएगा tatvarti maidan, tatvarti maidan. और पांचवा में लिखिएगा dweep samuh, dweep samuh. ठीक। और याद रखिएगा भारत का भौतिक विभाजन, ठीक। अब भौतिक प्रदेश को हम लोग उच्चावच विभाजन भी कह सकते हैं। अभी बताएंगे क्यों उच्चावच कह सकते हैं इसको, ठीक है। इसको उच्चावच क्यों कह सकते हैं अभी ये बताएंगे। तो इसको जो है उच्चावच भारत के भौतिक या उच्चावच प्रदेश भी इसको कह सकते हैं, इसको उच्चावच भी कह सकते हैं। अभी बताएंगे क्यों उच्चावच प्रदेश, उच्चावच प्रदेश। तो पहले आप लोग लिखिए तब फिर हम आपको बताते हैं क्या क्या है। लिखिए आप लोग, पांच भागों में बांटे हैं। तो पहले भौतिक विभाजन किसे कहते हैं इसको लिख लीजिए। लिखिए भौतिक विशेषता के आधार पर, भौतिक विशेषता के आधार पर किसी क्षेत्र इकाई का निर्धारण किया जाना। भौतिक विशेषताओं के आधार पर किसी क्षेत्रीय इकाई का निर्धारण किया जाना, क्षेत्र निर्धारण किया जाना या किया जाता है, इसे लिखिएगा, इकाई का निर्धारण किया जाता है, तब इसे भौतिक प्रदेश कहते हैं। भौतिक विशेषताओं के आधार पर किसी क्षेत्र इकाई का निर्धारण किया जाता है तब इसे भौतिक प्रदेश कहते हैं। भौतिक आधार के अंतर्गत, भौतिक आधार के अंतर्गत पर्वत, पठार, मैदान आदि भौतिक विशेषताओं को शामिल किया जाता है। तो हम आपको बोले कि भौतिक विशेषता के आधार पर, ठीक है, भौतिक विशेषता के आधार पर, ठीक है, जिस प्रदेश को विभाजित करते हैं, जिस प्रदेश को विभाजित करते हैं उसको क्या कहते हैं? भौतिक प्रदेश कहते हैं, उसको भौतिक प्रदेश कहते हैं। और भौतिक प्रदेश का विभाजन का आधार क्या है? पर्वत, पठार, मैदान, ये आदि है। अभी बताएंगे क्या है। जैसे मान लीजिए कि भारत है, ये मान लीजिए भारत है, इस क्षेत्रों में पूरा पर्वत है तो इसको पर्वतीय प्रदेश, ये क्षेत्रों में पूरा पठार है तो इसको पठारी प्रदेश, ये क्षेत्र पूरा मैदान है तो मैदानी प्रदेश। ये भौतिक विभाजन हो गया इस प्रकार से। अभी बताएंगे, इसको आपको उतारना नहीं है, ठीक है। आप लोग लिख लिए भौतिक विशेषता किसे कहते हैं, ठीक है। अब लिखिए, विभिन्न भौतिक प्रदेश की मुख्य विशेषताएं एक दूसरे से गुणों का अंतर पाया जाता है। विभिन्न भौतिक प्रदेश की मुख्य विशेषता, मुख्य विशेषता एक दूसरे के गुणों में, एक दूसरे के गुणों में अंतर पाया जाता है, लेकिन एक समान भौतिक प्रदेश में भौतिक गुणों में समरूपता पाई जाती है। यानी कहने का मतलब हो गया, जैसे हम अभी बताए आपको, ये पर्वत प्रदेश है, ये पठारी प्रदेश, ये मैदानी प्रदेश है, तो इस प्रदेश और इस प्रदेश के दोनों में विशेषता है, दोनों में भौतिक विशेषता है ना, ये पठार है, ये पर्वत है, आ इन दोनों यानी इस क्षेत्र में अपने आप में, ये पूरा क्षेत्र में अपने आप में समरूपता पाई जाती है, पूरे पर्वतीय प्रदेश है, ठीक है, ये कहने का मतलब है। अब हम आपको बोले कि भौतिक आधार पे भारत को पांच भागों में बांटे हैं। कौन कौन सा? उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, मध्यवर्ती मैदान, प्रायद्वीपीय पठार और tatvarti maidan और dweep samuh. अब हम इसको बनाते हैं मैप, और आप लोग भी बनाइए। पांच भागों में पहले बांटिए। देखिए ये हो गया अपना प्यारा सा भारत, ठीक है। अब देखिए भारत का भौतिक प्रदेश, तो इसको पहले एक नंबर में देखिए, यहाँ से ये पूरा का पूरा ऐसे करके ये, ये एक प्रदेश हो गया, ये पूरा का पूरा एक प्रदेश, ठीक, ये एक नंबर में हो गया। ये हो गया उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, इसको यहाँ पे लिख लीजिएगा एक नंबर, ये हो गया एक नंबर, ये उत्तर का पर्वतीय प्रदेश। आगे हम लोग पढ़ेंगे। दूसरा है मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश। तो मध्यवर्ती मैदान जो है ना, ये जो अरावली रेंज है, यहाँ से इस प्रकार से यहाँ ख़त्म होती है, ठीक है। तो ये है आपका, इधर यहाँ भी है मैदानी प्रदेश का भाग, यहाँ भी है। तो ये हो गया हमारा मैदानी प्रदेश, ये मैदानी प्रदेश, ये हो गया मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश, मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश, यहाँ पे दो नंबर। उसके बाद तीसरा में हम आपको बोले प्रायद्वीप या पठारी प्रदेश। तो ये पूरा का पूरा जो है ना, ये पूरा का पूरा इस प्रकार से ये ऐसे स्टार्ट होगा और ये पूरा ऐसे करके बना हुआ है, ये पूरा है पठारी प्रदेश, ये praydvipiya pathari Pradesh, praydvipiya pathari Pradesh ये, ठीक है। उसके बाद क्या है, तटवर्ती मैदानी प्रदेश। तो ये वाला जो बचा है ना बाकी भाग, ये वाला, ये ये तटवर्ती मैदानी प्रदेश है। अभी सब बता देंगे अभी। ये हो गया तटवर्ती मैदानी प्रदेश। और लास्ट में हम आपको बोले dweep samuh. आप लोग सारा भारत से परिचित हैं, ठीक है, कंटिन्यू क्लास किए हैं तो आप लोग परिचित हैं। तो यहाँ पे अंडमान निकोबार dweep samuh है, ठीक, और इधर में लक्षद्वीप समूह है भारत का, है ना, ये लक्षद्वीप समूह है। तो एक प्रदेश ये है हमारा, ठीक है। तो अब आप लोग यहाँ पे लिखिए Uttar ka parvatiy Pradesh, Uttar ka parvatiy Pradesh आप लोग पूरा लिखिएगा, ठीक। ये वाला भाग हो जाएगा मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश, ठीक, आप लोग पूरा लिखिएगा। यहाँ लिख दीजिए दो नंबर। तीन नंबर में praydvipiya pathari Pradesh, praydvipiya pathari Pradesh, ठीक है, आप लोग पूरा लिखिएगा। यहाँ तीन नंबर। चार नंबर में तटवर्ती मैदानी प्रदेश, तटवर्ती मैदानी प्रदेश, यहाँ पे चार नंबर। अब पाँच नंबर में ये दोनों मिला के है ना, तो यहाँ पाँच नंबर में लिख दीजिएगा dweep samuh. अभी सब के बारे में पढ़ेंगे, हम लोग पढ़ चुके हैं ना भारत के बारे में, अब हम लोग इसके बारे में पढ़ेंगे, कहाँ पर्वत है, कहाँ पठार है, कहाँ मैदान है, कैसे उत्पत्ति हुई इसकी, एक एक चीज़ों को हम लोग अच्छे से समझेंगे, ठीक है। अब हम बोले कि भारत, ये आप लोग समझ गए ना कि भौतिक विभाजन के आधार पर भारत को कितने भागों में बांटे, पांच भागों में। अच्छे से लिख लीजिएगा आप लोग। उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश, प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश, तटवर्ती मैदान और लक्ष्य dweep samuh. Dweep samuh में भारत के पास द्वीप है। अब चलिए, अब हम बोले कि इसको उच्चावच प्रदेश भी कहते हैं, इसको उच्चावच प्रदेश भी कहते हैं। तो देखिए उच्चावच प्रदेश के बारे में पहले थोड़ा सा लिख लीजिए कि भारत का प्रमुख भौतिक प्रदेश भारत का प्रमुख भौतिक प्रदेश प्रमुख उच्चावच प्रदेश भी है, प्रमुख उच्चावच प्रदेश भी है। इन्हें निम्न डायग्राम से समझा जा सकता है। अब उच्चावच प्रदेश में हम लोग ना उच्चावच को दिखाते हैं, ठीक है, उच्चावच प्रदेश में हम लोग उच्चावच को दिखाते हैं। इसको एक डायग्राम से समझिएगा आप लोग। उसके बाद नीचे डायग्राम बनाते हैं। देखिए सबसे पहले हम नीचे से डायग्राम को लेते हैं। इधर आपको पता है कि ये वाला हमारा हिस्सा जो है बंगाल की खाड़ी, ये इधर बंगाल की खाड़ी, नीचे हिंद महासागर और इधर अरब सागर है। ये तो आप सबको पता ही है, पहले बता चुके हैं, ठीक। अब देखिए तो नीचे से हम बनाते हैं उच्चावच प्रदेश को, हम नीचे से बनाते हैं। ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो फिर जगह नहीं बचेगा ना, थोड़ा छोटा डायग्राम बनाना। मैदानी भाग है ना, ये हो गया। अब देखिए उच्चावच प्रदेश को आप लोग समझिएगा, ठीक है। इधर थोड़ा जगह इतना ही है, काफ़ी है, ये इतना में हो जाएगा। ये देखिए, ठीक, ये हो गया हिमालयी पर्वत प्रदेश यहाँ तक। अब समझिए थोड़ा सा उच्चावच प्रदेश की दृष्टि से। देखिए ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला मैदानी भाग है ना, आ ये वाला तो देखिए ये वाला महासागर है, हिंद महासागर, ये वाला हिंद महासागर, हिंद महासागर, हिंद महासागर। हिंद महासागर के बाद क्या है, praydvipiya pathari Pradesh, ये वाला लिखिएगा praydvipiya pathari Pradesh, प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश, आप लोग पूरा लिखिएगा, ठीक। आ ये वाला जो भाग क्या है, ये वाला मध्यवर्ती, सॉरी ये पठारी प्रदेश, पठारी प्रदेश के बाद मैदानी भाग है ना, पठारी के बाद जो है मैदानी भाग है हमारा, तो उसके बाद जब जाएंगे तो ये, ये पठारी प्रदेश, ये मैदानी भाग, मैदानी भाग पठार से थोड़ा नीचे होगा, तो ये वाला मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश, मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश, आप लोग पूरा लिखिएगा। उसके बाद उसका देखिए हिंद महासागर नीचे है, उससे थोड़ा सा ऊपर क्या है, पठारी प्रदेश, ऊंचा बनाए। उसके बाद नीचे में मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश, उच्चावच की दृष्टि से। उसके बाद जैसे आगे बढ़ेंगे हिमालयी पर्वतीय प्रदेश, तो यहाँ पे लिखिएगा हिमालयी पर्वतीय प्रदेश, हिमालयी पर्वतीय प्रदेश या उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, आप लोग लिख लीजिएगा इधर पूरे, ठीक है, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश। और उसके बाद इधर उसके ऊपर चल जाइए, ये वाला तिब्बत का पठार, ये वाला क्या है, तिब्बत है। आ इधर आ जाएंगे कैलाश रेंज है, आपको आगे बताएंगे, इधर कैलाश पर्वत है, यह तिब्बत का पठार है। तो ये उच्चावच की दृष्टि से हो गया, ये जो है उच्चावच की दृष्टि से हो गया, ठीक है। अब अगर हम देखेंगे तो ये वाला हमारा महासागर के बाद क्या है, प्रायद्वीप पठार से ना हमारा स्टार्ट होगा। तो जो praydvipiya pathari Pradesh है, ये वाला भाग, ठीक है, ये भारत का लगभग लगभग 16 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है, ठीक है। आप लोग डाटा लिख सकते हैं, लिखिए प्राचीनतम पठारी प्रदेश आर्कियन प्रीकैम्ब्रियन प्रधान संरचना, आप लोग पढ़ा पढ़, पढ़ चुके हैं। इस प्रदेश में जो है प्राचीनतम चट्टान पाया जाता है ना, आर्कियन और प्रीकैम्ब्रियन, तो आप लोग लिखिएगा ये वाला भाग प्राचीनतम है, ये वाला भाग क्या है, प्राचीनतम है। आ इसमें कौन सा चट्टान पाया जाता है, आर्कियन प्रीकैम्ब्रियन, आर्कियन और प्रीकैम्ब्रियन, प्रीकैम्ब्रियन, इसमें आर्कियन और प्रीकैम्ब्रियन संरचना पाई जाती है, पढ़ा चुके हैं आपको। उसके बाद मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश याद कीजिए। आ ये, ये वाला जो भाग है ना, आपको बताए थे पूरा भारत का क्षेत्रफल 32 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल है, तो उसमें जो प्रायद्वीप पठारी भाग है, ये वाला भाग है, ये 16 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है, 16 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है, ठीक। आइए मध्यवर्ती मैदानी भाग में जो है ये नवीन संरचना है, ये क्या है, ये नवीन संरचना है। आइए इस, इसमें कौन सा क्वार्टनरी संरचना पाया जाता है, क्वार्टनरी संरचना पाया जाता है, ये क्वार्टनरी संरचना पाया जाता है, ठीक है, नवीनतम क्वार्टनरी संरचना पाया जाता है। इसमें नवीन जलोढ़ मिट्टी की ये प्रधानता है, ये जो है जलोढ़ प्रधान संरचना है, ठीक। आज जो मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश है, मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश है, ये लगभग साढ़े सात लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है, सेवन पॉइंट फाइव लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है, ठीक। उसके बाद है पर्वतीय प्रदेश, ये वाला भाग क्या हो जाएगा, पर्वतीय प्रदेश, ठीक, पर्वतीय प्रदेश।
जो पर्वत प्रदेश है ये भी तो टर्शियरी संरचना है, ये भी नवीनतम संरचना है, ये भी टर्शियरी संरचना है, आप लोग पढ़ चुके हैं। टर्शियरी भी नवीन संरचना ही है, तृतीयक काल है तो नवीन संरचना है ये, ठीक है, नवीन संरचना है। और ये जो है टर्शियरी नवीन वलित पर्वत है, अभी आप लोगों को बता भी चुके हैं और फिर बताएंगे, ये नवीन वलित पर्वत है। और ये भारत के लगभग पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है, पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में ये फैला हुआ है, ठीक। अब देखिए हम आपको उच्चावच की दृष्टि से बता रहे हैं ना, हम आपको उच्चावच की दृष्टि से बता रहे हैं। तो ये वाला जो भाग है यानी कि प्रायद्वीप भाग है, इसकी जो ऊंचाई है, इसकी ऊंचाई पाँच सौ से छह सौ मीटर है। इसकी ऊंचाई आधार तल से, आगे बताएंगे आपको सब चीज़ें, यानी कि समुद्र तल से उसकी ऊंचाई पाँच सौ से छह सौ या सात सौ मीटर की ऊंचाई में है, पाँच सौ से सात सौ, ठीक। उसके बाद जब मध्यवर्ती मैदान जाएंगे तो वो थोड़ा नीचे है, मध्यवर्ती मैदानी भाग क्या है, नीचे है, तो उसकी जो मतलब वो जो पचास से तीन सौ मीटर है, ये निचला वाला भाग पचास से तीन सौ मीटर है। आज जो पर्वतीय प्रदेश है इसकी औसत ऊंचाई की हम बात कर रहे हैं, ये छः हज़ार मीटर है इसकी औसत ऊंचाई, ठीक। यानी कि सबसे प्रायद्वीप भारत पाँच सौ से सात सौ मीटर ऊंचा, मध्यवर्ती मैदान पचास से ढाई सौ मीटर, कहीं पचास मीटर ऊंचा है, कहीं तीन सौ है, कहीं ढाई सौ है। उसके बाद ये पर्वतीय प्रदेश जो है ये छः हज़ार मीटर औसत ऊंचाई है उसका, कहाँ से, समुद्र तल से, ठीक। अब आप लोग समझ गए, आप लोग यहाँ भी अब लिख सकते हैं प्रायद्वीप पठार की, यहाँ पे जो आप लोग लिखे हैं ना प्रायद्वीप पठार, तो यहाँ मैप में ही लिख दीजिए पाँच सौ से सात सौ मीटर, सारा चीज़ें लिख दीजिए। क्षेत्रफल सोलह लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल, मध्यवर्ती मैदान यहाँ लिख दीजिए पचास से तीन सौ, ठीक, ताकि मैप में ही सारा क्लियर हो जाए, आपको याद नहीं करना पड़े, ठीक है, एग्जाम में रटना नहीं पड़े ये सब चीज़ें। तो यही लिख दीजिए आप लोग, इसका क्षेत्रफल लिख दीजिए, फिर ये इसके बारे में भी वही मैप में डाल दीजिए आप लोग। क्लियर हो गया आप, ठीक है। तो भारत के भौतिक प्रदेश भी उच्चावच प्रदेश और संरचनात्मक प्रदेश भी है, यानी भारत का भौतिक प्रदेश उच्चावच प्रदेश और, और संरचनात्मक प्रदेश भी है। तो ये संरचना की दृष्टि से ही है ना, आपको पहले ही बता चुके हैं। देखिए तो आप लोग ये हो गया, इसको क्या कहेंगे, उच्चावच प्रदेश। इसकी ऊंचाई तो पहले समुद्र तल, हिंद महासागर, उसके बाद प्रायद्वीप पठार, मध्यवर्ती मैदान, हिमालयी पर्वतीय प्रदेश। जैसे पहले इसकी भाग ऊंचाई है, उसके बाद मध्यवर्ती भाग जो है क्या है, मध्यवर्ती भाग थोड़ा गहराई है, उसके बाद फिर ऊंचाई है। ये क्लियर हो गया। हमको पढ़ना है। अब देखिए ये भारत का भौतिक विभाजन आपका क्लियर हो गया, भारत का भौतिक विभाजन क्लियर, क्लियर हो गया ना भौतिक विभाजन। देखिए आप लोगों को एक एक चीजें अच्छे से बता रहे हैं, ठीक है। एक सेकेंड, ये भौतिक विभाजन क्लियर। अब देखिए हम लोग स्टार्ट करते हैं पढ़ाई उत्तर से, यानी कि उत्तर का पर्वतीय प्रदेश से। पहले हम लोग उत्तर का पर्वतीय प्रदेश को पढ़ते हैं। चलिए इसको हम लोग मिटाते हैं, आप लोग इसको लिख लीजिएगा। पहले उत्तर का पर्वतीय प्रदेश को पढ़ेंगे हम लोग, तो इधर मिटाते हैं। अब इन सभी का कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए अब हेडिंग दीजिए आप लोग, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश। ऑफलाइन में पढ़ाने का आदत है ना, इसीलिए बोल देते हैं पर्वतीय प्रदेश। चिंता नहीं कीजिए, आप लोगों को जल्द ही लाइव क्लास देंगे, ठीक है। बस कुछ दिन की इंतज़ार है, उसके बाद फिर शोर आएगा, क्या तुम्हारा वक्त आया है, बाकी आप लोग सब समझते ही हैं। चलिए उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, ठीक। अब देखिए तो उत्तर का पर्वतीय प्रदेश में आप लोग लिखिए पहले, इसमें हम लोग जानेंगे उत्तर का पर्वतीय प्रदेश में पहले उसका परिचय जानेंगे। हम लोग कैसे कैसे पढ़ेंगे, तो सबसे पहले हम लोग इसका परिचय जानेंगे कि उत्तर का पर्वतीय प्रदेश क्या है। हिमालयी प्रदेश है ना, हिमालयी प्रदेश है, तो उसका परिचय जानेंगे। फिर अक्ष संधि वलन जानेंगे, क्या होता है अक्ष संधि वलन, अक्ष संधि वलन जानेंगे। फिर इसकी उत्पत्ति को हम लोग समझेंगे, ठीक है, इसकी उत्पत्ति को समझेंगे। फिर इसका महत्व को समझेंगे, ठीक है, उत्पत्ति को समझेंगे। आ उत्पत्ति में ही हम लोग देखेंगे इसमें भूसन्नति सिद्धांत, उत्पत्ति में ही भू सन्नति सिद्धांत को हम लोग समझेंगे, ठीक। आ इसी में हम लोग प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत को समझेंगे, प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत को समझेंगे, विवर्तनिकी सिद्धांत को हम लोग समझेंगे, ठीक है। फिर इसका हम लोग अच्छे से लिखिएगा उत्पत्ति, उत्पत्ति, फिर इसका महत्व को हम लोग समझेंगे। और फिर जो पीटी में जो फैक्ट फैक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है पीटी की दृष्टि से, तो इसका क्षेत्रफल, विस्तार, चोटी, ये सब सब समझेंगे। उसमें चोटियाँ, श्रेणियाँ, घाटियाँ, मैदान, दर्रा, ठीक है, ये पढ़ेंगे। और फिर हिमालय का प्रादेशिक विभाजन पढ़ेंगे, हिमालय का प्रादेशिक विभाजन, हिमालय का प्रादेशिक विभाजन को समझेंगे हम लोग, विभाजन।
ठीक है, तो हम लोग इसमें पढ़ेंगे परिचय, अक्ष संधि वलन, उत्पत्ति में भूसन्नति और प्लेट विवर्तन की, फिर इसका महत्व समझेंगे। ठीक, महत्व लास्ट में लिखिएगा, पहले पीटी के दृष्टि से फिर देखेंगे चोटियाँ, प्रमुख चोटियाँ, घाटियाँ, मैदान, उसी में कई सारा मैदान भी पाया जाता है, दर्रा, ठीक है, दर्रा, ये सब आदि को उसमें समझेंगे हम लोग उसी में जो फैक्ट की दृष्टि से। ठीक है, अब देखिए उत्तर का पर्वतीय प्रदेश में हम लोग क्या पढ़ेंगे, हिमालयी पर्वतीय प्रदेश को समझेंगे। ठीक, अब देखिए, अब उत्तर का जो हिमालयी पर्वतीय प्रदेश है, उत्तर का जो हिमालयी पर्वतीय प्रदेश है उसको समझिए आप लोग। देखिए अब इसमें पूरा मैप नहीं बनाते हैं, सिर्फ उत्तर भारत का बनाते हैं। आप लोग अपने अनुसार से बना लीजिएगा मैप। हाँ, अब तो खाली मैपिंग मैपिंग पे काम होगा ना, ज्योग्राफी है तो आप लोगों को मैप बनाने के लिए बेहतर सीख लेना है, किसी पे डिपेंड नहीं रहना है। ठीक है, सिर्फ उत्तर भारत का मैप बना देते हैं। ठीक, ये हो गया उत्तर भारत का मैप। देखिए जब आप पढ़ेंगे ना मैप तो यहाँ पे एक गांठ बना हुआ है चट्टान का, यहाँ पे इसको कहते हैं तिब्बत का पठार। ठीक है, इसको क्या कहते हैं, तिब्बत। तिब्बत का पठार यहाँ है, उसका मुख्य चोटी ये वाला है पामीर का पठार, पामीर, इसको पामीर का गांठ भी कहते हैं। ठीक है, पामीर का गांठ, क्योंकि यहाँ पे ना, यहाँ से एक पर्वत का भाग इधर निकला है, एक पर्वत का भाग इधर निकला है, हिंद को ऐसे करके निकला हुआ है। ठीक है, सुलेमान पर्वत किरथर की पहाड़ी इधर निकला हुआ है। इधर आप जाएंगे तो ये चाइना का भाग निकला हुआ है। इसी का भाग जो इधर निकला हुआ है यही है हमारा हिमालय। तो जब हिमालय आप पढ़ेंगे, हिमालय पर्वत प्रदेश को चार भागों में बांटे हैं। ठीक है, इसी में देखिएगा एक भाग इधर चल गया है, यहाँ वाला हिंदकुश, हिंदकुश, ये ये हिंदकुश पर्वत उधर निकल गया है। आ, थोड़ा सा इधर है ये, और उसके नीचे यहाँ आएंगे तो यहाँ दो पहाड़ी मिलेगा, ये वाला सुलेमान पहाड़ी, सुलेमान, आ इधर किरथर की पहाड़ी, किरथर की पहाड़ी। आ फिर इधर आएंगे जो हम लोगों का उत्तर का पर्वतीय प्रदेश है, इसको हम लोग चार भागों में बांटे हैं। उत्तर का पर्वतीय प्रदेश को चार भागों में बांटे हैं। सबसे पहले है ट्रांस हिमालय। ठीक है, उत्तर का पर्वतीय प्रदेश को कितने भागों में, चार भागों में। पहले ऐसे नहीं, इसको अभी चार भागों में आप लोग लिखिएगा नहीं। यहाँ पे है काराकोरम श्रेणी, ये है काराकोरम, उसके बाद है ये लद्दाख, ठीक, उसके बाद है जास्कर, काराकोरम लद्दाख जास्कर श्रेणी, उसके बाद यहाँ से ये जास्कर, ठीक, जास्कर है थोड़ा और यहाँ तक आता है जास्कर। उसके बाद ये वाला हिस्सा जो है, ये जो हम ऊपर का बना रहे हैं, ये पूरे के पूरे, ये वाला है बृहद हिमालय, ठीक है, ये वाला है बृहद हिमालय। उसके बाद दूसरा इसी में एक हिमालय है इस प्रकार से बना हुआ है, ठीक, हालांकि यहाँ तक आएगा, फिर यहाँ एक हिमालय है, तीन, ऐसे करके तीन है। तो जो सबसे ऊपर वाला हिस्सा है ना, इसको कहते हैं बृहद हिमालय, इसको क्या कहते हैं, बृहद हिमालय। जो दूसरा वाला हिस्सा है ये वाला, इसको आप लोग लिखिएगा मध्य हिमालय, दूसरा वाला मध्य हिमालय। जो नीचे वाला है ना, इसको शिवालिक हिमालय कहते हैं, शिवालिक हिमालय या लघु हिमालय, शिवालिक या लघु हिमालय, ठीक। हम लोग पढ़ेंगे उत्तर का पर्वतीय प्रदेश। उत्तर का पर्वतीय प्रदेश में हम बोले ये लद्दाख, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, इस तीनों को मिला के हम लोग कहते हैं ट्रांस हिमालय। इन तीनों को मिला के क्या कहते हैं, ट्रांस हिमालय, ठीक, ट्रांस हिमालय। तो देखिए ट्रांस हिमालय, बृहद हिमालय, बृहद हिमालय, ठीक, मध्य हिमालय, शिवालिक हिमालय, शिवालिक को ही लघु हिमालय भी कहते हैं, ठीक है। तो ये उत्तर का जो हिमालयी पर्वत प्रदेश है उसको कितने भागों में बांटे हैं, चार भागों में, ठीक है। इसको आप लोग लिखिए। अगर इसको हम डायरेक्ट बनाना चाहें तो इस प्रकार भी बना सकते हैं। देखिए काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, उसके बाद एक, फिर दो, फिर ये तीन। तो आप लोग इसमें लिख सकते हैं इस प्रकार से कि ये काराकोरम, ये लद्दाख, ये जास्कर, ये बृहद न, ये बृहद हिमालय, ये वाला बृहद, ये वाला मध्य, ये वाला शिवालिक। शिवा, ये फिगर भी बना लीजिए, एकदम क्लियर, कहीं डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक। आ इधर देखिए हम ऐसे करके निकाल के बनाए हैं ना, तो ऐसे करके ना ये अचानक ऐसे मुड़ी हुई है, मुड़ी हुई है, दोनों साइड मुड़ी हुई है, इधर भी और इधर भी, ठीक है, इधर भी और इधर भी मुड़ी हुई है, है ना। तो ये जो मुड़ी हुई है ना, इसको कहते हैं आराकान योमा पर्वत, इसको इधर अलग से कहते हैं आराकान योमा पर्वत। तो आप लोग इसमें लिख सकते हैं ये वाला आराकान योमा, आराकान योमा पर्वत, ठीक है। आप लोगों को पहले बताए भी थे, लेकिन यहाँ हमको समझना है, इसी को कहते हैं आराकान योमा पर्वत।
ठीक है, आराकान योमा पर्वत। अब देखिए इसका, इस फिगर में आप लोग समझिएगा, इसका इस साइड और इस साइड अचानक मुड़ा हुआ है ना, अचानक मुड़ा हुआ है ना, इसी को अक्ष संधि वलन कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं? अक्ष संधि वलन, अक्ष संधि वलन कहते हैं इसको, अक्ष संधि वलन कहते हैं, अक्ष संधि वलन कहते हैं। देखिए और एक चीज़ समझिएगा कि जो इसका जो मुड़ाव है ये तीर की तरह धनुष के तरह बना हुआ है, इस प्रकार से धनुष के तरह है ना, तो जो उस साइड है, जो उस साइड है मतलब चाइना के साइड ये अवतल है, ये क्या है? अवतल है। आ जो इस साइड है ये उत्तल है, उत्तल है न, यानी हिमालय पर्वत प्रदेश जो है इसका अगर उत्तरी भाग बोलेंगे तो उसका झुकाव किस पर? अवतल बना हुआ है, मिरर के तरह अगर देखेंगे तो, और निचला वाला भाग उत्तल के तरह है। क्वेश्चन पूछ भी सकता है, ठीक है, पूछ भी सकता है। देखिए पूरब में और पश्चिम में, पूरब में और पश्चिम में क्या है? वलन है, ये मुड़ा हुआ है अचानक, इसी को अक्ष संधि वलन कहते हैं, अक्ष संधि वलन कहते हैं। तो आप लोग इसके बारे में थोड़ा सा लिखिए, थोड़ा सा लिखिए, लिखिए इसके बारे में थोड़ा सा लिखा देते हैं। Uttar ka parvatiy Pradesh भारत के उत्तरी भाग में, भारत के उत्तरी भाग में लगभग पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में विस्तृत है। देखिए ये पूरा का पूरा जो क्षेत्रफल जो फैला हुआ है ना, ये पाँच लाख, भारत का क्षेत्रफल कितना है? बत्तीस लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल, उसमें से ये वाला भाग पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में फैला हुआ है। ये भाग पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में ये फैला हुआ है। तो लिखिए क्षेत्र में विस्तृत है, विश्व की नवीन वलित पर्वत है। क्षेत्र में विस्तृत, क्षेत्र में विस्तृत विश्व की नवीन वलित पर्वत है। इसकी उत्पत्ति, इसकी उत्पत्ति अंतिम क्रिटेशियस से लेके टर्शियरी काल तक, अंतिम क्रिटेशियस से लेके टर्शियरी काल तक अल्पाइन भूसंचलन के परिणाम स्वरूप हुई है। अल्पानी, अल्पाइन भूसंचलन के परिणाम स्वरूप हुई है। इसके वर्तमान स्वरूप का निर्धारण टर्शियरी काल में होने के कारण, इसके वर्तमान स्वरूप का निर्धारण टर्शियरी काल में होने के कारण इसे टर्शियरी पर्वत कहते हैं। ठीक है, इसे टर्शियरी पर्वत कहते हैं। तो हम आपको बोले कि इसका क्षेत्रफल कितना है? पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में ये फैला हुआ है। ठीक, ये कौन प्रकार का है? ये नवीन वलित पर्वत है, ये नवीन वलित पर्वत है। ये वलित मतलब अभी बताएंगे, पहले भी बताए हैं, वलित पर्वत है, ये मुड़ के बना हुआ है। ठीक है, ये नवीन वलित पर्वत है और इसकी उत्पत्ति अंतिम क्रिटेशियस काल से प्रारंभ हुई है। कब से?
अंतिम क्रीटेशियस, आप लोग एकदम निकाल लीजिए, क्रीटेशियस काल से प्रारंभ हुई है, सॉरी क्रीटेशियस काल से प्रारंभ हुई है, ठीक। आ इसकी उत्पत्ति अंतिम क्रीटेशियस काल से प्रारंभ हुई है, ठीक है। और टर्शियरी काल तक, टर्शियरी क्रीटेशियस काल में उत्पन्न हुई और ये टर्शियरी काल तक, टर्शियरी काल तक अल्पाइन, अल्पाइन भूसंचलन, अल्पाइन, अभी सब बताएंगे, ये सब, सब टर्मिनोलॉजी बताएंगे। टर्शियरी क्रीटेशियस काल से टर्शियरी काल तक, काल तक अल्पाइन, अल्पाइन भूसंचलन, भूसंचलन के परिणाम स्वरूप हुई है, अल्पाइन भूसंचलन के परिणाम स्वरूप हुई है, ठीक है। अभी सब बताएंगे। ये एक कौन सा पर्वत है? ये टर्शियरी पर्वत है, ठीक है। आप लोग पूरा लिखे, उसके बाद पैराग्राफ चेंज करके लिखिएगा। लिखिए, यह एक अल्पाइन पर्वत है जिसकी उत्पत्ति आल्प्स एवं अन्य नवीन वलित पर्वत के साथ, यह एक अल्पाइन पर्वत है जिसकी उत्पत्ति आल्प्स एवं अन्य नवीन वलित पर्वतों के साथ होने के कारण इसे आल्प्स के आधार पर इसे अल्पाइन पर्वत कहते हैं। अभी बताएंगे ये इसको अल्पाइन पर्वत क्यों कहते हैं, आप लोग लिख लीजिए, अभी सब समझा देंगे। लिखिए, इसकी औसत ऊंचाई, पैराग्राफ चेंज करके लिखिएगा, इसकी औसत ऊंचाई, इसकी औसत ऊंचाई नीचे लिखेगा आप लोग सब नीचे करके, इसकी औसत ऊंचाई 6000 मीटर है, 6000 मीटर है। यह पूरब से पश्चिम की ओर लगभग 2500 किलोमीटर, यह पूरब से पश्चिम की ओर लगभग 2500 किलोमीटर, किलोमीटर की लंबाई में, की लंबाई में चापाकार या धनुषाकार आकृति में कई समानांतर श्रेणियों में विस्तृत है, कई समानांतर श्रेणियों में विस्तृत है। देखिए आप लोग रोक रोक के वीडियो लिख लीजिएगा, हम स्पीड से बोल देते हैं, ठीक है, स्पीड से बोल देते हैं। लिखिएगा पैराग्राफ चेंज करके, पूर्वी एवं पश्चिमी भाग में, पूर्वी एवं पश्चिमी भाग में यह दक्षिण की ओर अचानक मुड़ी हुई है, यह दक्षिण की ओर अचानक मुड़ी हुई है। इस मोड़ को अक्षसंधि वलन कहते हैं, इस मोड़ को अक्षसंधि वलन कहते हैं, ठीक है। तो आप लोग ये समझ गए ना। अब देखिएगा एक फिगर और बनाते हैं, एक फिगर और बनाते हैं, बाकी आपका सारा क्लियर हो जाएगा। देखिए हम आपको बोले हम आपको क्या बोले कि देखिए ये जो पर्वत प्रदेश है इस प्रकार से फैला हुआ है ना, ये इस प्रकार से बना हुआ है। देखिए हम आपको क्या बोले, इसकी जो लंबाई है पूरब से पश्चिम, पूरब से पश्चिम जो है इसकी लंबाई कितना है, 2500 किलोमीटर है। 2500, यहाँ पे आप लोग लिखिएगा पूरब से पश्चिम लंबाई, लंबाई कितना है 2500 किलोमीटर, ठीक, 2500 किलोमीटर है, 2500 किलोमीटर है। इसकी औसत ऊंचाई, औसत अभी सब आगे धीरे धीरे समझेंगे, 6000 मीटर है। कितना है, 6000 मीटर। हम आपको बोले ये धनुषाकार आकृति में है। देखिए धनुष के तरह है ना, ये किस आकृति में है, ये धनुषाकार, धनुषाकार या चापाकार आकृति में है। चापाकार मतलब इस प्रकार से चाप की तरह बना हुआ है ना, ऐसे चापाकार बना हुआ है, चापाकार आकृति में है। हम आपको ये भी बोले कि इसकी पूरब में जो मतलब चौड़ाई है, इसकी पूरब में जो चौड़ाई है ये 180 से 200 किलोमीटर, तो यहाँ पे जो इसकी चौड़ाई है ना ये 180 से लेके 200 किलोमीटर है। लेकिन पश्चिम में जो इसकी चौड़ाई है अधिक है, ये लगभग 500 किलोमीटर है। समझ गए आप लोग? यानी ये जो हिमालय पर्वत है यहाँ इसकी चौड़ाई मोटाई मतलब एक प्रकार मोटाई कम है और यहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे ज़्यादा है। इसका कारण क्या है? इसका कारण है कि जो हमारा प्रायद्वीप भारत है, ये भी फिगर आप लोग बनाइएगा जो हम बना रहे हैं, ये जो हमारा प्रायद्वीप भारत है, ठीक है, ये प्रायद्वीप भारत है, इसी के टकराने से हुआ है, जो अगले क्लास में हम आपको बताएंगे। टकराने, इसकी जो मतलब ये गति के कारण हुई है ना, तो इसकी जो दिशा है ये उत्तर और उत्तर पूरब में है, उत्तर पूरब में है। तो ये जो दबाव है ना, उत्तर पूरब में इसका दबाव अधिक है। एक तो उत्तर की ओर इसकी गति और उत्तर पूरब, तो उत्तर पूरब में ये अधिक धक्का दिया, इसीलिए इधर पतला है और इधर मोटा है, क्योंकि इधर इसका धक्का कम पड़ रहा है, ठीक है। इधर इसका जो इसकी धकेलता जो है ना इसको, तो इधर कम दबाव है, लेकिन इधर ज़्यादा दबाव, इसीलिए इधर कम चौड़ाई है हिमालय का, इधर अधिक चौड़ाई है, ठीक है। तो पूरब में कम चौड़ा है और पश्चिम में अधिक चौड़ा है। इससे आगे हिमालय पर्वत के बारे में आगे हम लोग पढ़ेंगे, एक एक चीज़ों को बताएंगे। अगले क्लास में हम आप लोगों को इसकी उत्पत्ति बताएंगे कैसे हुई है। उत्पत्ति के बाद एक एक चीज़ों को इतना बेहतर तरीके से बताएंगे ना, क्वेश्चन भी कराएंगे आप लोगों को, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलिए तो आज की क्लास में हम लोग यहीं तक रहने देते हैं, ठीक है। आप लोग अच्छे से एक एक करके नोट्स बनाइएगा, बेहतर तरीके से नोट्स बनाइएगा और कोशिश कीजिएगा कि एकदम क्लास के साथ साथ एकदम याद करते हुए चलिएगा। मतलब याद तो कुछ नहीं करना है, बस कुछ कुछ डाटा है जिस कॉन्सेप्ट से है, हम आपको बहुत ज़्यादा नहीं दे रहे हैं, जितना है कि आपको ध्यान में रहे, ठीक है। चलिए, तो आप लोग अच्छे से ठंड में पढ़ाई कीजिए, ठंड थोड़ा ज़्यादा है, मतलब इससे बच के रहना है। और अपना क्या करना है, रूम में बैठ के पढ़ाई तो करना है, आराम से पढ़ाई कीजिए और अपने लक्ष्य के प्रति हमेशा ईमानदारी तरीके से मेहनत कीजिए, ठीक है। और किसी किसी भी नेगेटिव चीज़ों को दिमाग में मत रखिए, क्योंकि ज़िंदगी में मतलब बहुत समस्याएं हैं, है ना। स्टूडेंट लाइफ में बहुत समस्याएं हैं, खाने का समस्या, पीने का समस्या, रहने का समस्या, हर चीज़ का समस्या है भाई। ठीक से खाना नहीं मिलता है क्या, ठीक से डेली बाय डेली मतलब खाना की समस्या, हर तरह की समस्या है, उसमें आप दूसरे चीज़ों की समस्याएं को नहीं ले सकते हैं अपने सर पे। इसीलिए अपने आप को पॉजिटिव माइंड बना के रखिए और खूब मेहनत कीजिए, ठीक है। बाकी तो ज़िंदगी में अच्छा ही होगा, बस ये पॉजिटिव माइंड से मेहनत करते रहना है, नेगेटिव चीज़ों को सोचना ही नहीं है। चलिए, तो आज यहीं तक रहने देते हैं, तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.